Welcome all leaders, आप सभी का आज के इस लाइव सेशन के अंदर बहुत बहुत हार्दिक स्वागत है। आज हम सभी जिस प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध हैं, आज mlm Arvind Choudhary YouTube channel पे, ये मेरा खुद का यूट्यूब चैनल है लीडर्स, और इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से आने वाले जितने भी ट्रेनिंग और एजुकेशन के जो पार्ट्स रहेंगे एटॉमी से रिलेटेड, वो इसी यूट्यूब चैनल्स पे आपको अवेलेबल रहेंगे। तो जो लीडर्स पहली बार इस यूट्यूब चैनल पे आए हैं और जिन्होंने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया है, वो मेरे प्यारे सभी लीडर्स सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, ताकि इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आने वाली हर इंफॉर्मेशन आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन के रूप में पहुंचे। लीडर्स, आज हमारे सभी के लिए एक बहुत बड़ा खुशी का मौका है और सभी लीडर्स आज बड़े इमोशनल भी हैं, बहुत ज्यादा खुश भी हैं, लेकिन मेरे लिए इतना कोई बड़ा आज खुशी का दिन नहीं है। हो सकता है आपके लिए होगा, आप सभी के लिए होगा, बट मेरे लिए नहीं है। मेरे लिए आज ये इतना बड़ा खुशी का मौका क्यों नहीं है, इसको मैं इस मीटिंग के सबसे लास्ट के अंदर आपको बताऊंगा। मेरे लिए सबसे बड़ा खुशी का दिन कौन सा होगा, मेरे लिए सबसे बेस्ट दिन कौन सा होगा, वो सारी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करूंगा इस मीटिंग के एंड में। उससे पहले इस सेशन के अंदर हम जानेंगे एटोमी का जो लॉन्चिंग का प्रोसेस क्या रहेगा, शॉपिंग मॉल का क्या प्रोसेस रहेगा, प्रेजेंट क्या सिनेरियो है और फ्यूचर में कैसे होगा, और प्रेजेंट में हम कैसे हमें सर्वाइव करना है और कैसे हमें चीजें हमारी डेवलप करनी है, टीम्स को डेवलप करना है। इसके अलावा जो हमने मेहनत की है उस मेहनत को कैसे हम आगे कंटिन्यू करें, उस पर भी हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा लीडर्स, और भी बहुत सारी अपडेट्स मैं इस मीटिंग के माध्यम से आपको देने वाला हूं। यदि अभी तक आपकी टीम में से कोई टीम लीडर अभी भी छूटा हुआ है जो इस सेशन को अटेंड नहीं कर पा रहा है, तो जल्द उसको इस लिंक को शेयर कर दीजिए ताकि वो आपका प्रत्येक लीडर इस सेशन का बेनिफिट उठा सके। लीडर्स, यदि आपका कोई टीम मेंबर यदि इस सेशन को फिर भी अटेंड ना कर पाए तो मीटिंग के बाद इस इस लिंक को आप शेयर कर सकते हैं और आपका प्रत्येक टीम मेंबर इसका बेनिफिट उठा सकता है। लीडर्स, मेरे लिए आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, बट आज मुझे करीब 60 से ऊपर लीडर्स का फोन आया कि सर आज हम बयां नहीं कर सकते, इतना बड़ा हमारा खुशी का दिन है। लीडर्स, मेरे लिए वो खुशी का दिन नहीं है। हो सकता है आप में से किसी के लिए हो, हो सकता है किसी को मेरी चीजें गलत भी लग रही होंगी, बट मीटिंग के एंड में जब आप रीजन सुनेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि मैं गलत हूं सही हूं। हाँ, मेरे लिए इंपॉर्टेंट है आज का दिन। इंपॉर्टेंट इसलिए लीडर्स कि जब मैंने 3 फरवरी 2019 को एटॉमी में काम करना स्टार्ट किया था, उस दिन से कभी 2019 की मई, कभी सितंबर, कभी अक्टूबर, कभी मई नवंबर 2019, कभी दिसंबर 2019, कभी मार्च 2020, कभी अप्रैल 2020, कभी जून 2020, कभी अगस्त 2020, कभी सितंबर 2020 और अक्टूबर 2020, बहुत सारे आगे से आगे हमें सुनने को मिला था कि कंपनी लॉन्च हो रही है, हो रही है। बट लीडर्स, हम क्यों पौने दो साल तक बिना इधर उधर की बातें को इग्नोर करते हुए बाहर का जो वातावरण था उससे हम आगे निकल के कैसे हम इस एटॉमी के अंदर इस मुकाम पे पहुंचे हैं, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है। जितनी समस्याएं आपके साथ आती हैं मार्केट के अंदर कि एटॉमी कब आएगी, आज तक आपको सुनने को मिला, आज इसका सॉल्यूशन आपके सामने निकल चुका है। atomy India के अंदर 11 नवंबर 2020 को इंडियन टाइम राइट 11 बजे स्टार्ट हो जाएगा। लीडर्स, कल रात तक की मैं बात बताता हूं।
ये समस्याएं आपके सामने भी आई हैं कि जिस भी व्यक्ति को आपने वर्किंग करने के लिए बार बार कहा है, उसका एक ही जवाब आपके सामने आता था कि लॉन्चिंग डेट आ जाने दीजिए। और लीडर्स, मैं आपको विश्वास और दावे के साथ कहता हूं कि सिर्फ और सिर्फ ये चीजें आपको वही लीडर्स कहेंगे जिन्होंने आज तक एटोमी को कभी भी अच्छे से नहीं समझा है। जिस लीडर ने जिस दिन एटोमी को अच्छे से समझ लिया, उसके बाद उसके पास से दिन का एक घंटा हो, चाहे दो घंटे हो, चाहे दस घंटे हो, जितना समय है था उसके पास, उसने उस समय को हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज किया है। ये जितनी भी आलतू फालतू की चीजें, जो बातें आपके साथ शेयर की जाती थी, अदर लीडर्स करते थे, अदर कंपनीज के लीडर्स आपके साथ शेयर करते थे कि एटोमी तो नहीं आएगी, आपको भी बहुत सारे लीडर्स ने कहा होगा लीडर्स, लेकिन आज सारी चीजें आपके सामने हैं। और मैं जब भी मीटिंग लेता हूं, जब भी मेरी किसी से बातचीत होती है, तो हमेशा मैं प्रत्येक एक ही बात कहता हूं हर लीडर को कि लीडर्स, आप किसी भी की भी बात पे विश्वास मत कीजिए, मेरी भी बात पे विश्वास मत कीजिए, आप सिर्फ एटोमी के, के बारे में डिटेल से जानिए, उसकी प्रोफाइल को देखिए, उसके पास्ट में जो काम करने का तरीका जितनी भी कंट्रीज के अंदर एटोमी काम कर रही है उस तरीके को देखिए, उसके प्रेजेंट सिनेरियो को देखिए, उसकी बिजनेस स्ट्रेटजी को देखिए, उसका विजन क्या है उसको चेक कीजिए, उसका मोटो क्या है, एटोमी किस कंसेप्ट पे काम करती है, कस्टमर सेटिस्फेक्शन पे काम करती है या किस कंसेप्ट पे काम करती है, एटोमी के प्रोडक्ट कैसे हैं। इन सारी चीजों को जिस दिन आपने एनालिसिस कर लिया लीडर्स, और जो लीडर एनालिसिस कर चुके हैं उनको यदि आज मैं मना कर दूं कि एटोमी में काम नहीं करना है तो भी वो हंड्रेड परसेंट काम करेंगे, क्योंकि उनका विजन क्लियर है। उनको चाहे कोई कुछ भी बोले उनको फर्क नहीं पड़ता, वो एक चिकने घड़े की तरह बन चुके हैं लीडर्स। और आपको भी पता है कि चिकने घड़े के ऊपर चाहे कितना भी पानी गिरा दे वो रुकेगा नहीं, वो ढल के नीचे चला जाएगा। लीडर्स, आपको भी उसी तरीके से चिकने घड़े की तरह बनना होगा, एटोमी को समझना होगा और पागल बनना ही पड़ेगा। और आज तक का आप इतिहास उठा के देख लीजिए, जो अपने काम के प्रति पागलपन जैसा जुनून पैदा कर लेते हैं, उस कंसेप्ट को समझ के उसके बारे में डिटेल से वही व्यक्ति इतिहास रचते हैं, चाहे वो किसी भी फील्ड के अंदर क्यों ना हो। लीडर्स लीडर्स मैं काफी समय से आपके बीच मीटिंग्स में लाइव नहीं आ पाया क्योंकि मैं टूर पे भी था और भी कुछ पर्सनल रीजन थे। लीडर्स, ये मेरा बिजनेस नहीं है, आप सभी मेरे लिए काम नहीं कर रहे, आप किसी के लिए भी काम नहीं कर रहे। जिस दिन आपने यह सोच लिया कि मेरे काम करने से मेरे ऊपर वालों को बेनिफिट हो रहा है, उसी दिन आप खत्म हैं इस इंडस्ट्रीज के अंदर लीडर्स। और जब तक आप सक्सेस नहीं होंगे, जब तक आप इसको अपना बिजनेस नहीं समझेंगे। लीडर्स, ये किसी का बिजनेस नहीं है, ये मेरा खुद का बिजनेस है, ये आपके खुद का बिजनेस है। जब तक इसे आप अपना बिजनेस मान के नहीं करेंगे, तब तक आप इस बिजनेस के अंदर कभी भी सक्सेस नहीं हो सकते। और जब आप अपना खुद का बिजनेस कर सकते हैं और जब करते हैं तो न आप दिन देखते हैं, ना रात देखते हैं, ना बरसात देखते हैं, ना धूप देखते हैं, ना सर्दी देखते हैं, ना और कुछ देखते हैं। हर मौसम के अंदर, हर तकलीफ के अंदर, हर परिस्थिति के अंदर आप अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं। और आप अपना हंड्रेड परसेंट कब देंगे लीडर्स? जब इस सिस्टम की गहराई को आप समझेंगे, आप अपने इस बिजनेस को समझेंगे, तब जाके। आपको सिखाने के लिए, आपको समझाने के लिए जितने भी आपके अपलाइन हैं सारे हमेशा 24 घंटे आपके लिए हाजिर हैं। बट आप सीखने के लिए एक कदम तो बढ़ाइए। मैं मेरी टीम को बहुत धन्यवाद देता हूं, एक्टिव लीडर्स को, जो जब से ज्वाइन हुए और जब से उन्होंने एटोमी को समझा है। मैं उन सभी लीडर्स को धन्यवाद देता हूं जो डेली अपनी टीम मीटिंग्स करते हैं और अपनी टीम को प्रॉपर नॉलेज देते हैं। जब डेली मीटिंग्स अटेंड करने की बात आती है, हम बार बार मैसेज सेंड करते हैं कि आज इतने बजे मीटिंग है, आज इतने बजे मीटिंग है, तो काफी लीडर्स बोलते हैं दोस्तों कि सर ये तो सेम ही टॉपिक है, हमने तो कल मीटिंग अटेंड की थी, वहां पे भी बिजनेस प्लान था, आज भी बिजनेस प्लान है, तो सर क्या मीटिंग अटेंड करना। लीडर्स, आप किसी गवर्नमेंट जॉब में हैं या बिजनेस के अंदर हैं, तो आप जिंदगी भर सेम ही सुबह से लेकर शाम तक वही काम करते रहते हैं और वही काम करने से आपको पैसा आता है और जिंदगी भर वही काम करने से बार बार रिपीट करने के बावजूद भी आप जब रिटायरमेंट लेते हैं तो कभी भी आप हंड्रेड परसेंट नहीं बन पाते, तब भी आप हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाते।
इसलिए लीडर्स, हमें यहीं पे रोज ही एक ही काम करना है कि हमें सीखना है और हम जिसको लेके आ रहे हैं हमें उसको सिखाना है। हमें सबसे महत्वपूर्ण यही काम करना है। हमें यहाँ पे कोई पत्थर नहीं फोड़ने हैं, कोई हमें यहाँ पे वजन नहीं उठाना है, यहाँ पे हमें कोई सामान नहीं बेचना है। लीडर्स, लीडर्स यहाँ पे कोई भी सामान नहीं बेचना है। जो व्यक्ति मैं ये कहता हूं कि मेरी टीम में है वो ये ठान ले कि मैं कभी भी रिटेल नहीं करूंगा। हमें रिटेल नहीं करनी है लीडर्स। रिटेल करने के बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। यदि आपको अच्छा बिजनेसमैन बनना है, एटोमी के अंदर आपको सक्सेस पाना है, तो आप टीम वर्क पे फोकस कीजिए रिटेल करने की बजाय। हंड्रेड परसेंट आपको रिटेल की बजाय यदि टीम वर्क पे फोकस करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट सफलता मिलेगी। लीडर्स, ये सिर्फ हमारी सोच पे डिपेंड करता है। हमारी सोच हमें काम करने से रोक भी सकती है और हमारी सोच हमें विपरीत परिस्थितियों में काम करने के लिए मोटिवेट भी कर सकती है। ये डिपेंड ऑन our thought, हमारी सोच पे करता है। ये हमारी सोच की ताकत है। यदि हम नेगेटिव सोचेंगे तो हम चाहकर भी कुछ नहीं कर पाएंगे। यदि हम पॉजिटिव सोचेंगे तो हमारे बीच कितनी भी मुश्किल परिस्थिति आ जाए, कितनी भी बाधाएं आ जाएं, फिर भी हम उस काम को करेंगे तो हंड्रेड परसेंट सफल होंगे। इसलिए लीडर्स, सबसे पहला काम, आज आपके सामने डेट आ चुकी है ग्यारह नवंबर दो हज़ार बीस एटोमी लॉन्चिंग की। एटोमी प्री लॉन्चिंग का जो पहला ऑनलाइन सेमिनार है चौबीस तारीख का, उसका शेड्यूल भी आपके सामने आ चुका है। यदि किसी को नहीं मिला हो तो एटोमी इंडिया की जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot Atomy dot com slash I N पे जाएं और आपको टैग किया हुआ मिल जाएगा, स्क्रीन पे ही मिल जाएगा, शो हो जाएगा। इसके साथ आप एटोमी इंडिया का जो ऑफिशियल फेसबुक पेज है उस पे भी विजिट करेंगे तो आपको वो सारी डिटेल्स मिल जाएगी जो मैं आपको बता रहा हूं। लीडर्स, एटोमी का जो मेन फोकस है वो आपको एजुकेट करने पे रहता है और जो हमारे पास नॉलेज है, हमारी यही कोशिश होती है कि हम ज्यादा से ज्यादा हमारे टीम मेंबर्स के अंदर शेयर करें, क्योंकि नॉलेज एक ऐसी चीज है, हम जितना शेयर करेंगे उतना ज्यादा हमारा बढ़ेगा।
और लीडर्स, एक मैं आपको विशेष बात और बताना चाहता हूं कि कभी भी सीखने में किसी भी चीज का आपको संकोच नहीं करना। यदि आपसे ज्यादा आपकी डाउनलाइन को किसी चीज का पता हो तो आप अपने मन से बेसंकोच होके अपने मन से शर्म और लाज को एक तरफ निकाल के बेशर्म बन के आप अपनी डाउनलाइन से भी सीख सकते हैं। कोई शर्म नहीं है सीखने में। जहां से आपको सीखने को मिल जाए वहां से आप हंड्रेड परसेंट सीखने की कोशिश करें, क्योंकि जब तक आप सीखेंगे नहीं तब तक आप अपनी टीम को क्या सिखाएंगे, और जब तक आप अपनी टीम को सिखाएंगे नहीं तब तक आप अपनी टीम को ग्रो नहीं करा पाएंगे, अपनी टीम को डुप्लीकेट नहीं करा पाएंगे। लीडर्स, मैं मेरी कहानी बताता हूं। मैं नहीं कहता कि मुझे हंड्रेड परसेंट हर चीज का नॉलेज है, लेकिन यदि मुझे मुझे पता चल जाए कि मेरे डाउनलाइन के अंदर उस लीडर्स को मेरे से ज्यादा उस टॉपिक के बारे में जानकारी है तो आपको ताजुब होगा। और जो लीडर्स मुझे पर्सनली जानते हैं उनको पता भी है कि मैं चला के कॉल करता हूं उस लीडर्स को और बोलता हूं कि इसके बारे में मुझे बताइए कि ये कैसे है और कैसे होता है और कैसे होगा। मैं कभी सीखने में शर्म महसूस नहीं करता, चाहे सिखाने वाला मेरे से छोटा हो या बड़ा हो या मेरे बराबर का हो, जो सिखाता है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और जहां से भी आपको सीखने को मिल जाए वहां से आप हंड्रेड परसेंट सीखने की कोशिश करें। लीडर्स, आप कॉपी पेन ले लीजिए, कुछ चीजें मैं आपको नोट डाउन भी करवाऊंगा, साथ साथ आप नोट डाउन करना, बहुत महत्वपूर्ण चीजें आपको बता रहा हूं। एटोमी इंडिया के लॉन्चिंग की डेट आ चुकी है और अब इसके अंदर हमें कैसे काम करना है, किस वे में जाना है, हमें किन किन बातों पे ध्यान रखना है, वो सारी चीजें मैं आपको बताते जाऊंगा, आप नोट डाउन करते जाइएगा। लीडर, सबसे पहले जो हम डिस्कस करेंगे वो डिस्कस करेंगे एटोमी माइग्रेशन को लेके। मेरी पर्सनल आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक जो टीम बनाने में मेहनत की है, जब भी आप ज्वाइन हुए उसके बाद से लेकर आपने जो भी टीम बनाई है, उस टीम को बनाने के बाद और जिन लीडर्स के आपकी टीम में कोरियन वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन हुए थे इंडियन वेबसाइट लॉन्च होने से पहले, उन लीडर्स का यदि आपकी टीम में अभी तक केवाईसी नहीं हुआ है, उनको यदि आपने अपडेट नहीं किया, माइग्रेशन नहीं किया है, तो मेरी आपसे पर्सनल प्रत्येक लीडर से रिक्वेस्ट है कि वन उन लिस्ट लीडर्स की आप लिस्टिंग करिए। सबसे पहले लिस्ट बनाइए, उनको कॉल कीजिए, मैसेज कीजिए। यदि उनको माइग्रेशन करने में प्रॉब्लम आ रही है तो उनसे डॉक्यूमेंट मंगवा के आप खुद उनका माइग्रेशन करें, उनकी माइग्रेशन करने में हेल्प करें। लीडर्स माइग्रेशन क्यों जरूरी है? क्योंकि हमने उन लीडर्स को भी जोड़ने के लिए वो बहुत ज्यादा मेहनत की थी हमने, हमारे वो भी एक टीम का हिस्सा है। वो बात अलग है कि आज तक उन्होंने एटोमी को नहीं समझा और समय नहीं दिया, लेकिन हमारा कर्तव्य बनता है कि हमारी टीम में आज तक जो भी व्यक्ति जुड़ा हो वो हंड्रेड परसेंट आने वाले आगे आने वाले लाइफ टाइम तक, सौ साल तक वो हमारे साथ जुड़ा रहे। और यदि हमारे साथ उसको जोड़ के रखना है तो हमें उसका माइग्रेशन कंप्लीट करना ही होगा। मैं ये भी जानता हूं कि माइग्रेशन करने में आपको काफी प्रॉब्लम्स आएगी। आप सोचते होंगे कि उतना समय मैं एक्टिव लीडर्स को भी दूंगा। लीडर्स, आपके पास पांच घंटे हैं, दस घंटे हैं, एक घंटे हैं, उस समय को डिवाइड कर लीजिए। कुछ समय आप न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए, न्यू लोगों के लिए लगाइए, कुछ समय आप जिनका माइग्रेशन पेंडिंग है उनका लगाइए, कुछ समय आप उनको दीजिए जो एक्टिव लीडर्स हैं उनको और ज्यादा ग्रो करना, कराने के लिए। लेकिन आप अपने समय को जरूर इन अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करें और एक अच्छी रणनीति और प्लानिंग बना के अपनी टीम का हंड्रेड परसेंट माइग्रेशन बनाएंगे तो आपको भी खुशी होगी। और जिस व्यक्ति ने कुछ महीनों पहले आपके साथ एटोमी में ज्वाइन होके कुछ सपने देखे थे अपने परिवार के पूरे करने के लिए, उनके सपने पूरे कराने के लिए भी आपका ये पहला कदम बहुत जरूरी है। इसलिए मेरी प्रत्येक टीम लीडर से हम्बल रिक्वेस्ट है कि वो प्रत्येक एक एक लीडर्स के माइग्रेशन पे फोकस करें। हमने जो पहले टीम डेवलप की है उनका माइग्रेशन कंप्लीट करें। यदि हम माइग्रेशन कंप्लीट नहीं करेंगे तो वो शॉपिंग नहीं कर पाएंगे और 23 दिसंबर के बाद सिस्टम से उनकी आईडी भी डिलीट हो जाएगी, तो हमारी मेहनत की भी बेकार चली जाएगी लीडर्स।
और आने वाले एक साल तक वो कभी एटोमी में अपना रजिस्ट्रेशन भी नहीं कर पाएंगे, कहीं काम भी नहीं कर पाएंगे। तो ऐसा कोई लीडर हमारी टीम में ना बचे जिसका हम माइग्रेशन कंप्लीट ना कर पाए। लीडर, सबसे पहला काम हमें माइग्रेशन पे फोकस करना है। उसके बाद हमें जो जो आज से और अभी से जो दूसरा काम करना है, हमारी टीम में जितने भी लीडर्स हैं सबके मोबाइल में एटोमी का एप्लीकेशन ऐप, atomy app आपके डाउनलोड होना चाहिए। यदि हमारी टीम में, हमारी टीम मेंबर्स में किसी का यदि उसको मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना आ रहा है, उसको चलाना नहीं आ रहा है, कैसे यूज करना है वो नहीं आ रहा है, तो आप उसको डाउनलोड करवाइए, यूज करना सिखाइए। क्योंकि atomy इंडिया के अंदर यदि आपको सक्सेस होना एटोमी के अंदर, तो उसके अंदर भी महत्वपूर्ण भूमिका है एटोमी के एप्लीकेशंस की, ऐप की, जो आपको हर प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन भी देता है। वहां पे अपनी नंबर ऑफ टीम भी देख सकते हैं, आप वहां से ऑनलाइन शॉपिंग का ऑर्डर भी कर सकते हैं। बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है आपके इस बिजनेस का एटोमी एप्लीकेशन। यदि किसी लीडर्स को फिर भी नहीं पता है, जो सुन रहे हैं, यदि उनको अपलाइन भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो इस मीटिंग के इस जो सेमिनार खत्म होने के बाद इसके डिस्क्रिप्शन में मैं आपको atomy app कैसे यूज किया जाता है, एटोमी माइग्रेशन कैसे कर सकते हैं, उसके वीडियो के लिंक आपको शेयर कर दूंगा। आप उनको डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। आप प्ले स्टोर से जाएंगे, atomy mobile app लिखेंगे, एक हरे कलर का बैग लटका हुआ आपको निशान मिल जाएगा। अभी मैं आपको स्क्रीन पे दिखा भी देता हूं कि कैसा निशान आएगा। इस तरीके का आपको एटोमी एप्लीकेशन का निशान मिलेगा। इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर पे डाउनलोड, प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप अपना आईडी पासवर्ड डाल के उसमें इंडिया को सेलेक्ट कीजिए, कर लीजिएगा कंट्रीज के अंदर जाके। लीडर्स कैसे चलाना है आप अपने अपलाइन से सीखिएगा। यदि फिर भी नहीं समझ में आ रहा तो डिस्क्रिप्शन में मैं atomy app कैसे यूज करना है उसका वीडियो का लिंक दे दूंगा कि आप उसको देख के भी यूज कर सकते हैं। ये सेकंड, पहला माइग्रेशन, दूसरा atomy app. लीडर्स, तीसरा जो महत्वपूर्ण काम है वो हमें करना है कि हमारी टीम में जितने भी लीडर्स हैं उनको एटोमी फेस फेसबुक जो पेज है एटोमी का ऑफिशियल फेसबुक पेज, उससे हमें सारे लीडर्स को कनेक्ट करना है, ताकि हमें जिस समय पे सूचना मिले उसी समय पे हमारी टीम को भी एक ही साथ एटोमी ऑफिशियल की ओरिजिनल इंफॉर्मेशन मिल जाए, जिसमें कोई भी आगे मिसकम्युनिकेशन ना हो।
तो कोशिश करें हमारी टीम का प्रत्येक व्यक्ति एटोमी ऑफिशियल पेज, आप फेसबुक पे जाएंगे, बहुत सारे एटोमी के नाम से फेसबुक पेज बने हुए लीडर्स, आपको हमें हमें उसको किसी को भी यूज नहीं करना है। सिर्फ एटोमी का जो ऑफिशियल फेसबुक पेज है उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पे आप फ्रेंड अपनी रिक्वेस्ट सेंड करेंगे ज्वाइन करने की, तो एक से दो दिन में कंपनी आपका फेसबुक का जो रिक्वेस्ट है वो एक्सेप्ट कर लेगी। लेकिन उसमें कंडीशन ये होनी चाहिए, आपकी फेसबुक पेज पे आपकी फोटो होनी चाहिए, तभी एटोमी अपने ऑफिशियल पेज पे आपको एक्सेप्ट करेगी, आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगी। क्योंकि एटोमी इंडिया अपनी जितनी भी इंफॉर्मेशन शेयर करती है वो सारी की सारी information Atomy official Facebook page पे ही शेयर करती है। इसलिए सारे लीडर्स से मेरा रिक्वेस्ट है कि एटोमी ऑफिशियल पेज को वो रिक्वेस्ट सेंड कर दें, ताकि आपकी रिक्वेस्ट एक दो दिन में एक्सेप्ट कर ली जाए और जिस टाइम पे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है उसी टाइम पे, राइट टाइम पे आपको भी इंफॉर्मेशन मिले और राइट इंफॉर्मेशन मिले। ये तीसरी महत्वपूर्ण जानकारी। यदि किसी के पास लिंक ना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हैं, मिल जाएगा, उससे रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं। फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो आप अपने अपलाइन से कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे से कर सकते हैं। इसके अलावा लीडर्स, हम जो नेक्स्ट बात करेंगे वो बात करेंगे एटॉमिक एजुकेशन को लेके। लीडर्स, एटॉमी ने अपने एजुकेशन सेंटर्स के लिए एप्लीकेशन स्टार्ट कर चुके हैं। लीडर्स, जितना ज्यादा हो, जितना पॉसिबल हो, अपनी टीम में उतने ज्यादा एप्लीकेशन एजुकेशन सेंटर्स की के लिए देना स्टार्ट कर दें, क्योंकि एजुकेशन वो पार्ट है जिसके सहारे आप इस बिजनेस में एक हाईएस्ट मुकाम पे जा सकते हो, लेकिन विदाउट एजुकेशन नहीं जा सकते। यहां पे एजुकेशन सेंटर्स को, क्योंकि लीडर्स हम मेहनत कर रहे हैं, उस मेहनत का ज्यादा से ज्यादा हमें बेनिफिट कैसे उठाना है, डेली मैचिंग इनकम हमें ज्यादा से ज्यादा कैसे लेनी है, उसी बिजनेस के बिहाफ पे हमें सेल्स मास्टर, यदि क्या पता हम उसी बिजनेस पे डायमंड मास्टर बने और उसी समय में क्या पता हम सेल्स मास्टर बनने की सोच रहे हो और क्या पता हम डायमंड मास्टर भी बन सकते हो। तो इन चीजों की आप प्लानिंग कीजिए अपने एक्टिव अपलाइन के साथ, हंड्रेड परसेंट आपको सफलता मिलेगी।
लीडर्स, ये चीजें मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि आप कोई भी बिजनेस करें, हर बिजनेस के अंदर हमेशा दो रास्ते होते हैं। पहला रास्ता होता है कि धीरे धीरे हम सीढ़ियां वन बाय वन एक एक सीढ़ी करके स्टेप बाय स्टेप हम उन सफलता को हासिल करें। दूसरा तरीका होता है कि कुछ चीजें हम कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करें, हमारी टीम का बिजनेस वही हो, हम कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एफर्ट्स मारे जिसकी वजह से हमें एक्स्ट्रा इनकम आए और हम उस प्रमोशन को, जहां हम सेल्स मास्टर ले रहे थे, क्या पता हम डायमंड मास्टर बन जाए। इसलिए लीडर्स, और यह होता है हर बिजनेस प्लान के अंदर, आप एटोमी के अंदर भी ऐसा है। ये डिपेंड आपके ऊपर है कि आप अपनी टीम के बिजनेस का मैक्सिमम कैसे प्रॉफिट ले पाए, कैसे इनकम जनरेट कर पाए, ये आपके ऊपर डिपेंड है। इसलिए इसके एनालिसिस के लिए आप अपने एक्टिव टीम लीडर से संपर्क कीजिए, वो हंड्रेड परसेंट आपको इसके बारे में बताएंगे। लीडर्स, अभी मैं आपसे डिस्कस कर रहा था कि आज जो डेट अनाउंसमेंट हुई है एटोमी इंडिया लॉन्चिंग की, ग्यारह नवंबर दो हज़ार बीस की ग्यारह बजे हमारा शॉपिंग मॉल ओपन हो जाएगा। ग्यारह नवंबर को ग्यारह बजे हम प्रोडक्ट परचेज करना स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत से लीडर्स खुश हैं, इतने खुश हैं कि कल्पना भी नहीं की जा सकती। लेकिन आज का दिन मेरे लिए अच्छा है, बेस्ट है, इंपॉर्टेंट है, लेकिन खुशी का दिन नहीं है। क्योंकि लीडर्स, मेरे लिए आपके मन में होगा कि आज का दिन खुशी का दिन क्यों नहीं है और खुशी का दिन कौन सा होगा। तो लीडर्स, मैं आपको बताता हूं, मेरे लिए सबसे बड़ा खुशी का दिन वो होगा जिस दिन मेरी टीम में जितने भी मेंबर्स मेरे सब मेरे कारण या मेरे टीम लीडर्स के कारण एटोमी इंडिया के अंदर जुड़े हैं, एटोमी के बिजनेस के अंदर आए हैं, और उनके घर में जब ग्यारह नवंबर के बाद पहली बार एटोमी से पैसा जाएगा और उस पैसे से उनके घर में जो खुशियां आएगी, जो मिठाइयां बटेगी, खुशी का माहौल होगा। और जब आप मेरे जितने भी टीम मेंबर्स हैं उनके परिवार वालों को यह लगेगा कि नहीं, हकीकत में मेरे पति, मेरे पापा, मेरे भाई ने जो भी आप, आप अपने परिवार के अंदर जो भी लगते हैं, उनकी आंखों में जब आ, चमक आएगी खुशी की आंख, जब वो खुशियां होंगी, जब आपके घर में त्योहार जैसा माहौल होगा, जब आपके घर में मिठाइयां बटेगी एटोमी के पहले चेक से, पहले पैसे से, वो दिन मेरे लिए सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट होगा, सबसे बड़ा खुशी का दिन मेरा वो होगा। बाकी कोई भी चीज मेरे लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है जितनी मेरे टीम मेंबर्स के प्रत्येक घर में एटोमी के पैसे से खुशी आए, वो मेरे लिए सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट का दिन है। और मैं सभी लीडर्स, जितने भी लीडर्स मुझे सुन रहे हैं, उनसे मैं हाथ जोड़ के एक बार दोबारा विनती करता हूं कि आपने जिस व्यक्ति को सपने दिखाए हैं, चाहे वो आपके परिवार के ही व्यक्ति क्यों ना हो, चाहे आपके टीम मेंबर ही क्यों ना हो लीडर्स, जिंदगी में कभी उनके सपने मत टूट के देना, टूटने देना, उनका साथ कभी मत छूटने देना। कोशिश यह करें कि आपके कारण उन्होंने जो सपने देखे वो हंड्रेड परसेंट फुलफिल हो। आप अपनी आखिरी सांस तक आप उनके सपने पूरे करने के लिए अपनी जी जान लगा दें। इससे ज्यादा खुशी मुझे कभी नहीं होगी। सबसे ज्यादा खुशी मुझे तभी होगी जब आपके और आपकी टीम मेंबर्स के और मेरी पूरी टीम, इंटायर जो टीम है, उसके घर में जब एटोमी के पैसों से जिस दिन पहले दिन आपका चेक आएगा और एटोम त्योहार का जो माहौल बनेगा, खुशी का जो त्योहार होगा और उस वो जो दिन होगा वो मेरे लिए सबसे बड़े खुशी का दिन होगा। इसलिए लीडर्स, मैं दोबारा मेरे जितने भी टीम लीडर्स हैं, जिनकी का, काफी अच्छी टीम बनी हुई है, उन सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है कि वो अपनी टीम्स के इन सपनों को फुलफिल कराएं। उनमें मेरे से जितनी भी सपोर्ट की जरूरत पड़ती है, मैं 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन आपके साथ हूं लीडर्स। एनी टाइम कभी भी आप मुझे याद कर सकते हैं। जिस जितनी मेरे से सपोर्ट हो पाएगी, जैसी सपोर्ट हो पाएगी, हंड्रेड परसेंट मैं मेरा आपको देने की कोशिश करूंगा कंप्लीट टीम को। इन्हीं शब्दों के साथ आज की इस मीटिंग को हम विराम देते हैं और एक बार फिर मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आपकी टीम में से जो टीम मेंबर आज इस मीटिंग को अटेंड नहीं कर पाए हैं, उनको ये लिंक जरूर शेयर कर दें ताकि इस सेशंस का वो बेनिफिट उठा सके। और यदि अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, क्यों आने वाले जो नवंबर मंथ स्टार्ट होने जा रहा है उससे पहले पहले इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से डेली आपको दो ऑटोमेटिक विदाउट नोटिफिकेशन के, विदाउट आपको ग्रुप में इंफॉर्मेशन चाहिए शेयर किए हुए, आपको इस यूट्यूब चैनल पे दो मीटिंग मिलने वाली है, एक सुबह और एक शाम को। उसके नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेंगे जब आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करेंगे, तो ऑटोमेटिक आपके पास नोटिफिकेशन आते रहेंगे और आप अपनी टीम को इस ट्रेनिंग के द्वारा ज़्यादा से ज़्यादा सिखा पाएंगे, अपने आप को डेवलप कर पाएंगे। Thank you, धन्यवाद आपने, धन्यवाद मेरे सभी लीडर्स, आपने इतने प्यार से इतनी देर तक जो समय दिया है उसके लिए। और मिलते हैं नेक्स्ट एक सेमिनार्स के अंदर, तब तक हम आपसे विदा चाहते हैं। Thank you, bye bye all lovely audience. Education centres के लिए क्या क्या टर्म एंड कंडीशंस हैं, कौन व्यक्ति अप्लाई कर सकता है, कितना एरिया चाहिए, जो भी पूरी डिटेल्स है वो सारी डिटेल आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे भी मिल जाएगी। एटोमी इंडिया का जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है उस पे भी मिल जाएगी। एटोमी इंडिया का जो ऑफिशियल फेसबुक पेज है, जिसको अभी मैं ज्वाइन करने की आपको बता रहा था, उस पे भी वो सारी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। लीडर्स, एजुकेशन सेंटर्स लेने के कई फायदे हैं। पहला कि आपको एक मीटिंग करने के लिए आपकी पर्टिकुलर एक स्पेस मिल जाएगा और उसका खर्चा होगा जो उसकी अर्निंग से आपका मीट आउट हो जाएगा, आपकी जेब पे भारी नहीं पड़ेगा। आपको ट्रेंड करने के लिए, अपनी टीम को सिखाने के लिए यदि आप एजुकेशन सेंटर्स लेते हैं और अप्लाई करते हैं तो वहां पे कंपनी आपको एक कंपनी का जो सिस्टम बना हुआ उस सिस्टम के अकॉर्डिंग जो छह परसेंट पैसा कंपनी निकालती है उसमें आपको आपका जो एजुकेशन सेंटर्स की इनकम के रूप में आपको कंपनी प्रोवाइड कराती है। लीडर्स, एटोमी एक पहली कंपनी है जो एजुकेशन के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस करती है। और लीडर्स, मैंने आपको पहले भी बताया था इस मीटिंग के स्टार्टिंग में कि मेरे लिए आज का दिन बहुत से लीडर्स के लिए खुशी का दिन है, मेरे लिए नहीं है। मेरे लिए आज का दिन इंपॉर्टेंट है बट खुशी का दिन नहीं है। क्यों नहीं है, इस टॉपिक पे हम सबसे लास्ट में डिस्कस करेंगे और जब उस रीजन को आप सुनेंगे तो शायद आप अपने आप के लिए भी यही मानेंगे कि हमारे लिए भी आज का दिन खुशी का दिन नहीं है। लीडर्स, हम बात कर रहे थे एजुकेशन सेंटर्स की। एजुकेशन सेंटर्स जो है कोशिश ये करें कि हमारी टीम के अंदर जिस जिस एरिया में हमारी टीम है उस प्रत्येक एरिया में हमारी टीम के अंदर एजुकेशन सेंटर होना ही चाहिए, क्योंकि जब तक सीखेंगे नहीं तब तक सिखा नहीं सकते, और जब तक सिखाएंगे नहीं तब तक बिजनेस नहीं होगा। इसके अलावा लीडर्स, सबसे बड़ा अगला जो आपको फोकस करना है वो करना है एटोमी की डेली मीटिंग्स के ऊपर। मेरे सभी टीम मेंबर्स से मेरा पर्सनल रिक्वेस्ट है सबसे कि आप अपने अपलाइन के ऊपर कभी भी डिपेंड ना रहें। कभी भी आप अपने अपलाइन के ऊपर डिपेंड ना हो। आप कभी भी अपने अपलाइन के सहारा लेके चलने की कोशिश जो कर रहे हैं वो छोड़ दें। ये मेरी आप सबसे हम्बल रिक्वेस्ट है। आपको यदि आपके अपलाइन की जरूरत है तो सिर्फ आपको जो सीखने के लिए चाहिए वो सिखाने के लिए आपका अपलाइन आपके लिए तैयार है। बट जो सहारा लेके चलने की आदत है लीडर्स, वो छोड़ दीजिए, क्योंकि अदरवाइज किसी ना किसी दिन आप इस बिजनेस के अंदर हैंडीकैप्ड लोगों की श्रेणियों में आ जाएंगे और जो आप इस बिजनेस के अंदर सपने लिए हैं वो उसी दिन खत्म हो जाएंगे। क्योंकि लीडर्स, आपका अपलाइन आपको रोज सिखाता है, आपको दिन में एक दो दो मीटिंग देता है, लेकिन आपकी टीम किसको देख के डुप्लीकेट होगी, आगे मीटिंग लेना शुरू करेगी, वो सिर्फ आपको देख के लेना शुरू करेगी। आपकी टीम ये देख रही है कि मेरा अपलाइन अपने अपलाइन के ऊपर डिपेंड है, वो उससे मीटिंग करवा रहा है, खुद मीटिंग नहीं ले पा रहा, इसका मतलब मेरा अपलाइन कैपेबल नहीं है, अच्छा व्यक्ति नहीं है, उसको नॉलेज नहीं है। इसलिए लीडर्स, यदि आपको अपनी टीम में अच्छा संदेश देना है, आपकी टीम को यदि आत्मनिर्भर बनाना है, तो सबसे पहला काम आपको यही करना होगा कि आपको अपनी टीम की मीटिंग खुद को लेनी स्टार्ट करनी होगी। भले ही आपकी अपलाइन की जो मीटिंग हो वो आप अपनी पूरी टीम के साथ अटेंड करें, लेकिन दिन में एक मीटिंग आप खुद अपनी टीम की जरूर लें। जितना आता आप उतना सिखाइए, जो नहीं आता वो अपलाइन से सीखिए। एक बार नहीं, दो बार सीखे, चार बार सीखे, दस बार सीखे, बीस बार सीखे, कोई दिक्कत नहीं है। यदि आपका एक्टिव अपलाइन आपको नहीं सिखा रहा है नहीं सिखाने में सपोर्ट कर रहा है, तो मैं आपका सपोर्ट करने के लिए तैयार हूं, लेकिन सिर्फ सिखाने के लिए। आप चाहें कि मैं डेली आपकी टीम को मीटिंग दूं और आप आराम से मीटिंग में बैठे रहें, घर पे रेस्ट करते रहें, तो मैं कभी भी आपकी टीम को सपोर्ट नहीं करूंगा। आप चाहते हैं कि आप इस लायक बने कि आपको अपनी टीम में सिखाने के लिए किसी और की जरूरत नहीं हो, वैसा बनाने के लिए 365 दिन मैं आपके साथ खड़ा हूं। जितना मुझे आता है उतना 100% मैं आपको सिखाने में लगाऊंगा, लेकिन आपको विकलांग बनाने में मैं समय नहीं लगाऊंगा। लीडर्स, आपने पिछले कुछ समय से देखा होगा मैंने डायरेक्ट बड़ी मीटिंग्स बहुत कम कर दी हैं। ऐसा नहीं है कि मेरे पास समय नहीं होता। जितनी मैं पहले दिन में एक बड़ी मीटिंग करता था, आज मैं दिन के अंदर 4 से 5 जूम मीटिंग करता हूं। उन जूम मीटिंग्स के अंदर किसी मीटिंग में एक व्यक्ति होता है, किसी में 5 होते हैं, किसी में 4 होते हैं, किसी में 10 होते हैं। सिर्फ और सिर्फ वो जूम मीटिंग मैं इसलिए करता हूं कि मेरी जो टीम है उनको जो प्रॉब्लम आ रही है वो मीटिंग सिर्फ उनको सिखाने के लिए करता हूं। इसलिए लीडर्स, मेरा आपसे बार बार निवेदन है कि आप सीखिए, अपनी टीम की खुद मीटिंग लेना स्टार्ट कीजिए, ताकि आपकी टीम आपको फॉलो करते हुए वो भी अपनी टीम का खुद मीटिंग लेना स्टार्ट कीजिए। आप अपने आप में लीडरशिप पैदा कीजिए, आप अपने आप को आगे लाने की कोशिश कीजिए। यदि आपको नहीं पता कुछ, यदि आपसे गलत बोला जाता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, नेक्स्ट मीटिंग में आप अपना सुधार कर सकते हैं। लेकिन जब तक आप बोलना शुरू नहीं करेंगे तब तक आप अपनी टीम को मीट नहीं सिखा पाएंगे। और लीडर्स, आप चाहते हैं कि इस इंडस्ट्रीज के अंदर आप सक्सेस हो तो आपको बोलना ही पड़ेगा, आपको मीटिंग लेना ही पड़ेगा, आपको आगे आना ही पड़ेगा। लीडर्स, आज तो ये लॉकडाउन कोरोना जैसी महामारी का समय है जिसकी वजह से सिर्फ आपको ऑनलाइन मीटिंग लेने का मौका मिल रहा है। आप किसी के सामने नहीं आ रहे, घर बैठे अपने मोबाइल से मीटिंग ले रहे हो और ऑनलाइन मीटिंग में आप इतना घबरा रहे हो। सोच के देखिए उस दिन को, या उस दिन को याद कीजिए जिस दिन ऑफलाइन मीटिंग होना स्टार्ट हो जाएंगी और उस दिन आपको स्टेज पे इनवाइट किया जाएगा और आपके पैर यूं थर-थर कांपेंगे, तब आप क्या करेंगे? आपकी टीम के सामने आपकी इंसल्ट होगी। वो सोचेंगे यार हमने किस अपलाइन, किस व्यक्ति को हमने अपना अपलाइन चुन लिया, कैसा व्यक्ति हमारा अपलाइन है। लीडर्स, कोई भी व्यक्ति अपने मां के पेट में नहीं सीख के आता, हर व्यक्ति जन्म लेने के बाद ही सीखता है।
जरूरी नहीं हर व्यक्ति सही बोले, लेकिन वो जब बोलना शुरू करेगा, लोगों को सिखाना शुरू करेगा और खुद सीखना शुरू करेगा, तो धीरे धीरे वो हंड्रेड परसेंट सक्सेस भी हो जाएगा और हंड्रेड परसेंट सीख भी जाएगा। और लीडर सीखना जिंदगी में कभी भी बंद नहीं होता। जब तक आप बूढ़े नहीं होते, जब तक हम इस दुनिया में हैं, तब तक हमें सीखना पड़ेगा यदि हमें जिंदगी जीनी है अच्छे से। चाहे हम डॉक्टर हो, चाहे हम इंजीनियर हो, चाहे हम कोई भी बिजनेसमैन हो, चाहे हम किसी भी डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्रीज कंपनीज में काम करते हो, यदि हमें हमें लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव करना है और हमें अपनी टीम को एज ए लीडरशिप, हमारी टीम को एक अच्छे मुकाम पे ले जाना है और एक अच्छा बिजनेस आपको खड़ा करना है, चाहे वो किसी भी सेगमेंट के अंदर हो, तो आपको हर आखिरी सांस तक सीखने की आदत डालनी पड़ेगी। और जो लीडर्स अपने आप को सीखने की आदत डाल लेगा, वो ये मान लीजिए कि इस बिजनेस के अंदर 50% सक्सेस हो चुका है। इस बिजनेस के अंदर सबसे बड़ा कारण जो सक्सेस होना और न होने के अंदर होता है, वो सीखने का ही होता है। जो लीडर सीखने में जितनी ज्यादा रुचि और समय अपना लगाएंगे, वो अपनी टीम को उतना ही ज्यादा सिखा पाएंगे। और जब हम अपनी टीम को जितना ज्यादा सिखा पाएंगे तो हंड्रेड परसेंट हम और हमारी टीम सक्सेस होंगे। और इस दुनिया की कोई भी ताकत नहीं है जो आपको सक्सेस होने से रोक दे। लीडर्स, मैंने काफी बार एक चीज नोटिस की है, काफी सीनियर लीडर्स हैं और उनको किसी चीज की नॉलेज नहीं है, और उसकी टीम, उनकी टीम में से किसी नीचे के डाउन के एक व्यक्ति को नॉलेज है उस चीज के बारे में, किसी पॉइंट्स के बारे में, तो वो अपनी उस टीम के मेंबर से सीखने में अपनी शर्मिंदगी महसूस करते हैं। वहां पे उनका ईगो आड़े आ जाता है। लीडर्स, यदि आप ऐसा करते हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी कमजोरी है। यदि आपने मुझे अच्छे से जाना और पहचाना हो और कभी यदि मेरा आपसे वास्ता पड़ा हो, तो आपने यदि अनुभव किया हो, तो मैं मेरी टीम के, चाहे आज जुड़ा हुआ व्यक्ति कोई भी हो, यदि उसको मेरे से ज्यादा किसी पॉइंट पे मेरे से अच्छी नॉलेज है तो उससे मैं चला के सीखता हूं, चला के कॉल करता हूं कि ये कैसे हुआ और कैसे होता है, ये मुझे सिखाइए और ये चीज क्या है। लीडर्स, यदि सीखने में आप शर्म करेंगे तो कभी भी सक्सेस नहीं होंगे। जरूरी नहीं है कि हम अपने अपलाइन से सीखें, हम अपनी टीम से भी सीख सकते हैं।
जरूरी नहीं है कि आप बीए, बीएससी, एमएससी, बीएड हो, पीएचडी होल्डर हो या इंजीनियरिंग किए हुए हो। आप एक अनपढ़ हैं और यदि आपने आपने एटोमी को भी अच्छे से सीख लिया है तो भी आप अपनी टीम को बहुत बेहतरीन और ऊंचाइयों पे लेके जा सकते हैं। लीडर्स, मैं आपको बार बार एक चीज कहता हूं कि आप एटोमी में क्यों काम करें, ना मेरे लिए काम कीजिए, ना आप अपने लिए काम कीजिए, ना आप एटोमी के लिए काम कीजिए। सिर्फ आप एक वजह से काम करें, आप अपने उन परिवार के मेंबर्स के बारे में सोचें जो दूसरे परिवारों को देख के ये सोचते हैं कि मेरे भाई, मेरे बड़े भैया, मेरे पापा, जो भी आप लगते हैं, जिस भी सिनेरियो में आप अपने फैमिली में जिस जगह हैं और आप अपने छोटों पे, अपनी फैमिली के बारे में सोच के देखिए, जो आपने अपने परिवार को सपने दिए हैं एटोमी के नाम से कि एटोमी एक कंपनी आएगी, बड़ा तूफान ला रही है। हम सभी कहते हैं तूफान ला रही है एटोमी, मैं भी कहता हूं, आप भी कहते हैं तूफान लाने वाली है, तूफान आ रहा है एक बड़ा, उसकी आवाज हमें आ रही है। और जब एटोमी लॉन्च हो जाएगी तो हम कार लाएंगे, बड़ा सा घर बनाएंगे, हम पता नहीं कहां कहां घूमने की प्लानिंग कर रहे हैं, पता नहीं हम घर में किन किन चीजों को लाने की हम प्लानिंग कर रहे हैं। हमारे परिवार के मेंबर्स के साथ हम वो खुशियां आपस में शेयर करने की बातचीत कर रहे हैं, हम कुछ नया करने की हमने अपने परिवार की आंखों में जो उम्मीद जगाई है, हमने उनको जो सपने दिखाए हैं लीडर्स, आप किसी के लिए काम मत कीजिए, आप सिर्फ अपने परिवार के लिए काम कीजिए। आप उनको देखिए जिन्होंने, जिनको आपने एटोमी के नाम सुना के, एटोमी के बारे में बता के अपने परिवार को, अपने परिवार के लोगों का, अपने परिवार के सदस्यों का आपने जो मनोबल बढ़ाया है, उन्होंने जो सपने देखने शुरू किए हैं कि हम एक अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खाने जाएंगे, मुझे पापा एक अच्छी बाइक दिलाएंगे, अच्छे स्कूल में पढ़ाएंगे, मेरे पापा एक अच्छा सा बड़ा सा घर बनाएंगे, उसमें हम रहेंगे।
हम विदेश में घूमने जाएंगे। वो कब पॉसिबल हो, कब होगा लीडर्स? वो जब पॉसिबल होगा जब हम पहले सीखेंगे और अपनी टीम को सिखाएंगे। लीडर्स, इस बिजनेस को जब तक आप अपना बिजनेस मान के नहीं करेंगे तब तक आप इसमें सक्सेस नहीं हो सकते। ये बिजनेस किसी और का नहीं है, ये बिजनेस आपका अपना खुद का है। न एटॉमिक के लिए बिजनेस काम कर रहे हैं हम सब लोग, न हम किसी और के लिए काम कर रहे हैं, न हम अपनी डाउनलाइन के लिए काम कर रहे हैं, न हम अपने अपलाइन के लिए काम कर रहे हैं। हम प्रत्येक लीडर जो एटॉमी के अंदर काम कर रहा है, और एटॉमी नहीं, इस पूरी डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्रीज के अंदर जो लीडर काम कर रहा है वो अपने खुद के लिए, अपने परिवार के सपनों को पूरा करने के लिए काम कर रहा है। और लीडर्स, यदि आपको वास्तव में अपने परिवार की चिंता है और आपने अपने परिवार को जो सपने दिखाए हैं वास्तव में आप उनको हकीकत में पूरा करना चाहते हैं, तो आप अपने जो गोल सेट बनाया है सेल्स मास्टर का, डायमंड मास्टर का, क्राउन मास्टर का, इंपेरियल मास्टर का, उस गोल सेट को एकदम यहां पे बैठा लीजिए और कितने महीने में बनना है उसको टुकड़ों में डिवाइड कर लीजिए। ऐसा मत कीजिए कि 12 महीने में मुझे इंपेरियल बनना है तो मैं तो 12वें महीने सोचूंगा कि बना है क्यों नहीं बना। नहीं लीडर्स, आप हर 15 दिन की प्लानिंग कीजिए। हमारी मास्टरशिप बोनस की हर 15 दिन की क्लोजिंग होती है। हर 15 दिन की प्लानिंग कीजिए कि पहले 15 दिन में मुझे कहां पे पहुंचना है, फिर उसको एनालिसिस कीजिए कि मैंने क्या सोचा था और मैं क्या कर पाया। यदि मैं उस मुकाम को हासिल नहीं कर पाया तो मेरे से क्या चूक हुई है और मैंने क्या कमी रखी है। जब तक आप इन पॉइंट्स को एनालिसिस नहीं करेंगे तो आप कभी भी सक्सेस नहीं हो पाएंगे। कभी भी आपने जो गोल लिया है, आपने जो सोचा है वो पूरा नहीं होगा। लीडर्स, छोटी छोटी आपकी प्लानिंग की जो चीजें हैं वो बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट है। उन छोटी छोटी चीजों को आप अपनी जिंदगी में अमल में लाना स्टार्ट कीजिए, जिंदगी में यूज करना स्टार्ट कीजिए। आपका जो टारगेट है उसको छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड करना शुरू कर दीजिए। पर डे पे, पर वीक पे, 15 दिन पे, मंथली, क्वार्टरली, इस तरीके से आप अलग अलग टुकड़ों में डिवाइड करना शुरू कर दीजिए और डेली बेसिस पे उनको एनालिसिस किए कि आज आपको क्या करना था, आपने क्या किया, और यदि आपको जो करना था वो पूरा नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ, क्या कमी रह गई, अगले दिन उसमें सुधार करके 100% अपना देने की कोशिश करें। लीडर्स, आपके और हमारे सपने टूटे तो कोई बड़ी बात नहीं, हम झेल जाएंगे। लेकिन यदि हमारी वजह से हमारे परिवार में 5 मेंबर हैं, 4 मेंबर हैं, 10 मेंबर हैं, यदि उनके सपने टूटते हैं तो एक बहुत बड़ा सोचने का विषय है, क्योंकि हमने सपने दिखाए हैं। या तो आप किसी को सपने दिखाओ मत, यदि आप किसी अपने परिवार को या अपने अपने को या अपनी डाउनलाइन को सपने दिखाते हो तो आप तब तक खामोशी से मेहनत कीजिए जब तक आप अपना उन सपनों को, जो अपने हैं उनके सपनों को पूरा नहीं कर लेते लीडर्स। या तो आज से ही अपने सपना देखना बंद कर दीजिए, या आप देख रहे हैं तो उनको पूरा करने की कोशिश करें। चाहे आपके रास्ते में चाहे कितनी भी बाधाएं आ जाए, चाहे सर्दी आ जाए, चाहे गर्मी आ जाए, चाहे बारिश आ जाए, चाहे आंधी आ जाए, चाहे तूफान आ जाए, चाहे आपका एक्सीडेंट क्यों ना हो जाए, चाहे आप बेड पे क्यों ना लेट जाए, मेरे सामने लीडर से एक ऐसे लीडर का एग्जाम्पल है। जब बाधाओं की बात याद आ गई तो मैं आपको एग्जाम्पल देना चाहूंगा। मेरी टीम में झारखंड में बोकारो एक स्टील सिटी है। बोकारो स्टील सिटी से एक लीडर है मिस्टर संजय जी। हमने जब उनको ज्वाइन करवाया तब वो दिन वो कहीं किसी इंश्योरेंस कंपनी में मैनेजर के पद पे काम करते हैं। उनको जितना समय मिलता था उतना समय वो आधा एक घंटा एटोमी को देते थे, कभी एक दो ज्वाइनिंग, कभी दो ज्वाइनिंग वो लगाते थे। बड़ी मुश्किल से बातचीत हो पाती थी, लेकिन किस्मत उनको कहां पे ले गई ये आप देखिएगा। कुछ दिनों बाद उनका एक्सीडेंट हुआ और उनका पैर फ्रैक्चर हो गया लीडर्स। और पैर फ्रैक्चर होने के बाद हम जो एक्सक्यूज देते हैं अपने अपलाइन को, अपनी टीम को कि मेरे तो एक्सीडेंट हो गया है, अब मैं जब तक ठीक नहीं होऊंगा तब तक मैं काम नहीं कर पाऊंगा। मैं धन्यवाद देता हूं संजय जी को, जिन्होंने एक्सीडेंट होने के बाद हॉस्पिटल से घर आते ही अपने सभी मिलने वाले सभी टीम मेंबर्स को फोन किया और वन बाय वन बेड पे रहते हुए पूरे दिन वो एटोमी का प्लान उनको समझाते रहते थे, और जिसकी बदौलत आज उनकी टीम इतनी बड़ी हो गई है कि पहले महीने आज वो डायमंड मास्टर बनेंगे। लीडर्स, उन्होंने विपरीत परिस्थिति को अपने अनुकूल बना के उन्होंने आपदा को अवसर के अंदर बदला और उन्होंने उसी दम के अंदर उसी 20 से 25 दिन में जो उन्होंने उनको बेड रेस्ट बताया गया था 100%, उसको उन्होंने एक चुनौती के रूप में लेके और एक बेहतरीन अपनी टीम डेवलप की। उसके लिए वो बहुत बड़े काबिल तारीफ है लीडर्स। इसलिए मैं आपसे बार बार कहता हूं कि जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं उनकी तरफ हमें कभी भी फोकस नहीं करना है। हमें सिर्फ एनी टाइम हमारे दिमाग के अंदर हमारा जो गोल सेट है, हमारे जो टीम मेंबर्स हैं, हमारे जो परिवार के मेंबर्स हैं, जिनको हमने सपने दिखाए हैं, जिनके मुरझे हुए सपने को हमने जिंदा किया है, जिनके सपनों में हमने जान डाली है कि एटोमी आएगी और हम आपको ये करके देंगे, उन सपनों को यदि आपको कंप्लीट करना है, पूरा करना है, तो आपको आपका जो सुख है, जो दिन रात की नींद है, उसको भूलना होगा और आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना होगा। लीडर्स, आपके द्वारा जोड़ा गया प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक टीम मेंबर, वो आपने जो सपने दिखाए हैं, महीने के एक लाख के, महीने के दो लाख रुपए, महीने के पांच लाख के, उन सपनों को देख के वो आपके साथ ज्वाइन हुआ है। और लीडर्स, जब तक आपके टीम के प्रत्येक व्यक्ति के वो सपना पूरा नहीं हो, तब तक आपको रुकना नहीं है। चाहे आपका अपलाइन आपको कुछ भी कहे, चाहे आपकी आपके अपलाइन के साथ कितनी भी नाराजगी क्यों ना हो जाए, लेकिन आपको अपनी टीम के साथ हमेशा निरंतर आगे बढ़ते रहना है। आपको हमेशा आपकी टीम के साथ एज ए लीडर आपको अपनी भूमिका निभानी है। आपको हमेशा अपनी टीम को एजुकेट करना है और जब आप अपनी टीम को एजुकेट करेंगे तभी आपकी टीम अपनी टीम को एजुकेट करेगी। क्योंकि लीडर्स, आपकी टीम आपके अंदर वो सारी चीज देखनी चाहती है जो आप उसको सिखाना चाहते हैं। जब आप वो अपना उदाहरण, खुद का उदाहरण अपनी टीम में पेश करेंगे तो वो आपके टीम लीडर्स भी अपनी टीम के अंदर अपना खुद का उदाहरण पेश करेंगे। जब आप खुद मीटिंग्स लेंगे तभी आप अपनी टीम को कह पाएंगे कि लीडर्स मीटिंग लेना स्टार्ट कीजिए, तभी वो खुद मीटिंग लेना शुरू करेंगे। लीडर्स, मैंने स्टार्टिंग में भी बोला था कि आज का दिन मेरे लिए कोई खुशी का दिन नहीं है। मैं दोबारा भी कहता हूं, सभी लीडर्स के लिए हो सकता है खुशी का दिन होगा, लेकिन मेरे लिए कोई खुशी का दिन नहीं है। मेरे लिए आज का दिन सिर्फ एक मेरे जिंदगी का बेस्ट दिन है, इंपॉर्टेंट डे है, लेकिन खुशी का दिन नहीं है लीडर्स। क्यों नहीं है? मैंने आपको कहा भी था कि इस सेशन के एंड में मैं आपको बताऊंगा। लीडर्स, उसको बताने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट और करना चाहूंगा कि आप अपने अपलाइन के साथ बैठिए, आपका जो एक्टिव अपलाइन है उसके साथ डिस्कस कीजिए, एटोमी के बिजनेस प्लान को समझिए। उसमें दो चीजें आपको देखनी है।
लीडर्स, मैं बहुत गहराई से आपको ये चीजें समझाने जा रहा हूं, विस्तार से सुनिएगा। दो चीजें समझनी है कि पहली चीज कि इस बिजनेस प्लान से हम किस तरीके से काम करें तो उसी बिजनेस पे हमें ज्यादा से ज्यादा डेली मैचिंग इनकम आए, उसी बिजनेस पे ज्यादा से ज्यादा हमारे घर में और अपनी टीम के घर अकाउंट में ज्यादा से ज्यादा इनकम जनरेट हो, उस चीज को हमें एनालिसिस करने की जरूरत है। इसके लिए आप अपनी टीम के साथ बैठिए। यदि फिर भी आपको यदि डाउट है, आपके अपनी टीम आपको आपका अपलाइन आपको सपोर्ट नहीं कर पा रहा है, तो आप अपने उनसे ऊपर जो अपलाइन है उनके साथ आप बैठिए, सॉरी लीडर्स, उनके साथ आप बैठिए। फिर भी यदि आपको नहीं सपोर्ट मिल पा रहा है तो आप मेरे को भी व्हाट्सएप करके कॉल कर सकते हैं। नंबर दो लीडर्स, उसी बिजनेस पे कैसे हम हमने जो star master, sales master, diamond master, crown master, imperial master बनने का जो सपना देखा है, उसको कैसे उसी मेहनत में कम समय में कैसे हम ज्यादा से ज्यादा प्रमोशन लें, उसके लिए भी आप अपने टीम में टीम जो लीडर है, जो आपके एक्टिव अप्लायंस हैं, उनके साथ आप डिस्कस कीजिए। लीडर्स लीडर्स अब जो सबसे पहले हमने सबसे एंड के लिए एक टॉपिक छोड़ा था और मैंने आपको बताया था कि आज का दिन मेरे लिए खुशी का दिन नहीं है। बहुत से लीडर्स सोच रहे होंगे कि मैंने ऐसा क्यों बोला, जबकि जहां तक मेरा मैं सोचता हूं जितने भी टीम मेंबर्स हैं आज सारे खुश हैं, आज सारे सेलिब्रेट कर रहे हैं एटोमी इंडिया की लॉन्चिंग डेट को। मेरे लिए एक बेस्ट दिन है, बहुत अच्छा दिन है, लेकिन खुशी का दिन नहीं है। क्योंकि लीडर्स, आप जितने भी लीडर्स जिनको मैंने डायरेक्ट अप्रोच किया है या इनडायरेक्ट वे में मेरी टीम के साथ के थ्रू आप मेरी टीम में आए हैं, एटोमी इंडिया एटोमी के अंदर आप मेरी टीम का चाहे कहीं पे भी हिस्सा हो, चाहे डायरेक्ट रूप से चाहे इनडायरेक्ट रूप से, हर जगह मेरा कहीं ना कहीं आपके साथ इनरोलमेंट रहा है। और एटोमी के अंदर आप कर, काम करने के लिए सिर्फ एक ही रीजन से आए हैं, क्योंकि चाहे मैंने आपको ज्वाइन करवाया हो, चाहे मेरे किसी भी टीम मेंबर ने आपको ज्वाइन करवाया, उसने आपको सपने दिखाए हैं कि आप पचास हजार रुपए महीना कमा लोगे, लाख लाख रुपए महीना कमा लोगे, पांच लाख रुपए महीना कमा लोगे, महीने का एक करोड़ भी कमा सकते हो, आप इंपेरियल मास्टर भी बन सकते हो। ये सारे सपने हमने देखे हैं। मैं आप आपके अकेले की बात नहीं कर रहा, ये मैंने भी देखे हैं। और हकीकत तो यह है कि मुझे सपने किसी ने दिखाए नहीं थे एटोमी के अंदर क्या कर सकते हैं। मैंने डे वन सपने खुद ही देखे। मैंने मेरे अपलाइन को डायरेक्ट मैं खुद जाके डॉक्यूमेंट दिए हैं कि आप मेरा रजिस्ट्रेशन करवा दीजिए, अननोन पर्सन को। मैंने मेरे सपने खुद देखे। और भी बहुत से लीडर हैं जो खुद सपने देखते हैं, लेकिन मेजोरिटी किनकी है, वो उन लोगों की है जिनको हमने सपने दिखा के और इस बिजनेस की महत्व को समझा के इस बिजनेस के अंदर हमारे साथ लिया है। और जिन लीडर्स ने हमारे कहने पे सपने देखे, इस बिजनेस को स्टार्ट किया है, और उस बिजनेस उस लीडर्स ने जब हमारे कहने पे सपने देखे और उस सपनों को अपने परिवार के बीच साझा किया और बताया कि आने वाले समय में मैं एटोमी से गाड़ी भी ले लूंगा, एटोमी के अंदर काम करके जो पैसा आएगा उससे घर भी खरीद लूंगा, आपको ये, ये सारी चीजें भी दिला दूंगा, और आपको पता नहीं कहां कहां घुमाने का वादा भी किया आपने अपने परिवार वालों के साथ, और भी पता नहीं किन किन चीजों का आपने वादा किया है। लीडर्स, आपके उस वादे से आपने चाहे जानबूझ के किया हो चाहे अनजाने में किया हो, परिवार में जो मरे हुए आपके परिवार के सपने थे वो उनको आपने जिंदा करने का काम किया है। और जब आपने उनके सपनों को जिंदा कर दिया है, उनको सपने दिखाना दोबारा स्टार्ट कर दिया है, तो आपको ये कतई अधिकार नहीं है कि आप उनके सपनों को मारें। यदि आपने अपने परिवार के मेंबर्स को सपने दिखाए हैं तो हंड्रेड परसेंट आप अपने परिवार के सदस्यों का मान सम्मान रखें और उनके सपनों को पूरा करें। और उनके सपने तभी पूरे होंगे जब आप एटोमी के अंदर कुछ अच्छा करके दिखाएंगे और एटोमी के अंदर आपको एक अच्छी इनकम जनरेट होगी। लीडर्स, मैं आपके परिवार के मान सम्मान की बात नहीं करता, मैं पूरी इंटायर टीम, जितने भी लीडर्स हैं इस सेशन में और जिन्होंने अपने परिवार के मेंबर्स को जो सपना दिखाया है उनको पूरा करना हमारी जिम्मेदारी है। और वो सपने पूरे तभी होंगे जब हम यहाँ पे दिन रात अपना जो माइंडसेट है उसको एक जगह फिक्स करके हम काम करेंगे, तभी वो सपना हमारा पूरा होगा। और लीडर्स, जिस दिन आपका सपना पूरा होगा और एक मेरी इंटायर टीम के अंदर, मेरी टीम में जितने भी लीडर्स हैं उनके घर में जब एटोमी के पैसों से पहली बार मिठाइयां बटेगी, परिवार के सदस्यों पे एक नई मुस्कान आएगी, एक नई हंसी, नया चेहरा जो देखने को मिलेगा, खुशी का जो माहौल पैदा होगा, वो जो माहौल बनेगा, वो दिन, वो रात, वो सुकून की रात होगी, वो सुकून का दिन होगा मेरे लिए। सबसे बड़ा खुशी का दिन मेरे लिए वो होगा लीडर्स। आज का दिन मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, बट मेरे लिए, और आप चाहते हैं कि मुझे उस दिन खुशी मिले, तो आप सभी लीडर्स को अपने परिवार के सपने के लिए और चाहते हैं कि आपको और आपका मैं जो अपलाइन हूं और मुझे उस दिन खुशी महसूस हो, तो आप दिन रात एक करके बिना किसी प्रॉब्लम्स को आगे आने दिए, हर प्रॉब्लम्स को इग्नोर करते हुए एक चरणबद्ध तरीके से, एक प्लानिंग के तहत अपने इस मुकाम को हासिल करें और अपने परिवार के उन सारे सपनों को पूरा करें, क्योंकि आप आपके परिवार की खुशी में ही आपकी खुशी छुपी हुई है लीडर्स। जब हम थक हार के घर में जाते हैं, चाहे हम कितने भी परेशान क्यों ना हो, और जब सुकून से हमें घर में एक पानी का गिलास भी मिलता है तो हमारी सारी थकावट दूर हो जाती है। जब हमें बच्चे प्यार से आते हैं, पापा भैया बुलाते हैं और हमारे साथ हंसी मजाक करते हैं, तो हम चेहरे पे कितने भी थकान क्यों ना हो, वो थकान एक मिनट में हमारी दूर हो जाती है। तो लीडर्स, हमने हमारे परिवार के मेंबर्स को जो सपने दिखाए हैं, उन सपनों को मत भूलिएगा। उनको पूरा करने की जिम्मेदारी आपकी और हमारी है। जिस दिन आपके परिवार में खुशी का माहौल होगा एटोमी के पैसों से, और जब आपके त्योहार में खुश, आपके परिवार में त्योहार जैसी खुशी आएगी पहले दिन जब एटोमी से पैसा आपके घर में जाएगा, वही दिन मेरे लिए सबसे बड़ा खुशी का दिन होगा। और मैं उससे पहले नहीं मानता कि मेरे लिए कोई खुशी का दिन है और मेरे लिए कोई उससे कोई बेस्ट दिन होगा। लीडर्स लीडर्स तो मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि आप अपने परिवार के लिए, अपने सपनों के लिए जो अभी तक मेहनत की है, उसका कंक्लूजन अब निकालने का समय आ गया है। उसको एक अच्छी तरीके से प्लानिंग के तहत कंप्लीट करने का समय आ गया है। उसकी मेहनत, उस मेहनत को एक फल के रूप में पाने का समय आ गया है। उसकी प्लानिंग अब आपको करनी है, किस की किस तरीके से हम एक अच्छी मेहनत करके और अच्छा बेनिफिट उठा सके। तो लीडर्स, आज की सेशन में हमने बहुत ज्यादा आपका समय ले लिया है और इस लिंक को यदि आपके टीम मेंबर अभी इस सेशन को अटेंड नहीं कर पाए हैं तो आप उनके साथ शेयर करके आप उनको इस मीटिंग का बेनिफिट दे सकते हैं। और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। और अभी आपने जो इतना समय दिया, लगभग एक घंटा का समय हो चुका है, उसके लिए आपका एक बार फिर तहे दिल से स्वागत करता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं। थैंक यू लीडर्स, मिलते हैं एक बार फिर एक नए अगले सेशंस के अंदर। तब तक मैं आपसे विदा लेता हूं। Bye bye all my lovely audience.